नमस्कार, मैं अभिनय आप सबका Abhinay Maths पे स्वागत करता हूँ। कैसे हैं? दो दिन से क्लास नहीं हो पा रही थी, मेरी बहुत हालत ख़राब थी। आज ही मैं कई दिनों में नहा के और फ्रेश फील कर रहा हूँ। डॉक्टर ने तो बिल्कुल रेस्ट करने के लिए कहा था, बट इतना पॉसिबल अब हो ही नहीं पाता है कि हम रेस्ट कर पाएँ, पढ़ाना तो पड़ता ही है। बट स्टूडियो में प्रॉब्लम क्या थी कि आपको भी मालूम है, आवाज़ यहाँ पे कटती है बार बार, तो हम हमेशा एसी चला के रखते हैं, जाड़ों में भी एसी चला के रखते थे। तो यहाँ पे क्लास ना लेने की वजह ये थी कि मैं आधा एक घंटा क्लास ले भी लेता, बट बिना एसी के नहीं ले सकता था। और सर्दी जुकाम खांसी में आप जानते हैं कि एसी उसको और बढ़ा सकता है या और ख़राब कर सकता है, इसीलिए क्लास नहीं हुई। आप A to Z quant batch पढ़ रहे हैं। mensuration को ख़त्म करने का वादा हमने आपको मार्च में दिया था, जो कि हम पूरा करते हुए दिख रहे हैं उसको कि पूरा कर लेंगे उस वादे को। कैसे? क्योंकि mensuration टू डी हम ख़त्म कर चुके हैं। आज mensuration थ्री डी की पहली क्लास है, जहाँ पे हम बताएंगे आपको कि सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम पे कैसे कैसे सवाल बन सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं। आपको मालूम है कि एलडीसी का पेपर आ रहा है, सीजीएल का पेपर आ रहा है, तो उन सब के लिए हम स्पेशल क्लास भी रेगुलर लगा रहे हैं। और आज जो मैंने स्पेशल क्लास लगाई है पाँच बजे, कंप्लीट सर्ड एंड इंडाइसिस, जो छोटे छोटे से टॉपिक हैं जिनसे सवाल आ भी सकता है कोई एक और हो सकता है ना भी आए, उन सब टॉपिक्स को हम स्पेशल क्लास में ख़त्म कर रहे हैं। तो आज दो स्पेशल क्लास हैं, एक पाँच से सात बजे surd and indices completely with all previous year question के साथ ख़त्म करेंगे। और उसके बाद आठ से दस प्रैक्टिस क्लास है, रिवीजन क्लास है हाइट एंड डिस्टेंसेस की, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट होते भी नहीं है, वो भी हम ऑल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ ख़त्म करेंगे। तो आज की क्लास शुरू करते हैं। mensuration थ्री डी की बात कर रहे हैं। mensuration थ्री डी में क्या क्या पढ़ते हैं, किस किस तरीके की चीज़ें होती हैं, स्टार्टिंग से सारी कुछ बताना शुरू करता हूँ। कॉपी पेन उठा लीजिए ताकि बेहतर तरीके से समझ पाएँ और जो चीज़ें ना आती हों उन्हें लिख भी पाएँ। ठीक है, हेडिंग लगाते हैं mensuration थ्री डी। ठीक है, बहुत आराम आराम से पढ़ाऊंगा। आज की क्लास कंप्लीटली Cuboid को डेडिकेटेड होगी, कल की क्लास क्यूब को होगी। पढ़ेंगे कैसे, वो पढ़ने का तरीका बता देता हूँ कि आज की क्लास में हमने बेसिक्स के साथ साथ Cuboid जान लिया, Cuboid के बाद हमने क्यूब पढ़ लिया, क्यूब के बाद हमने सिलेंडर, सिलेंडर के बाद हमने कॉन पढ़ लिया, और फिर स्फीयर, हेमी स्फीयर, फिर इन सबको मिला के जो मिसलेनियस क्वेश्चन बनते हैं वो बीच बीच में भी आएंगे पहली क्लास को छोड़ के, क्योंकि आज की क्लास में तो सिर्फ Cuboid की बात कर रहे हैं तो मिसलेनियस का सवाल नहीं उठता। बट आगे की क्लासेस में जब क्यूब पढ़ेंगे तो फिर Cuboid से रिलेटेड और क्यूब से दोनों से मिक्स सवाल भी करेंगे। जब सिलेंडर तक बात पहुंच जाएगी, कौन तक बात पहुंच जाएगी, तो कौन सिलेंडर Cuboid को मिक्स करके भी सवाल पढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें देखेंगे। ठीक है, तो आप हेडिंग लगा लीजिए mensuration थ्री डी। हमेशा हेडिंग साइड में लगाइए, आज ऊपर लगा रहे हैं mensuration थ्री डी।
mensuration three D, ठीक है, mensuration three D. Mensuration three D के अंदर हम क्या पढ़ते हैं? पहले तो इसको हिंदी में क्या कहते हैं? त्रिविमीय ज्यामिति, क्षेत्रामिति, त्रिविमीय, त्रिविमीय क्षेत्रामिति। यानी यहाँ पे तीन विमाएं होती हैं। जो अभी तक हमने पढ़ा, जो अभी तक हमने पढ़ा था वो हमने टू विमीय पढ़ा था, यानी कि हम सिर्फ लंबाई और चौड़ाई की बात कर रहे थे। जो अभी तक हमने पढ़ा था वो लंबाई और चौड़ाई की हम बात कर रहे थे, लेकिन अब जो हम बात करेंगे वो लंबाई चौड़ाई के साथ ऊंचाई की भी बात करेंगे। क्या हो रहा है? फोकस डिस्टर्ब हो रहा है क्या? अभी ठीक है, ठीक है। तो आज जो हम बात करेंगे या जो हम mensuration थ्री डी में बात करेंगे उसमें ऊंचाई भी होगी। यानी अभी तक हम ऐसे चल रहे थे, ऐसे और ऐसे, अब ऐसे भी चलेंगे। या आप ऐसे कह सकते हैं कि अभी तक आप जमीन पे थे ऐसे और ऐसे, अब आप ऊपर भी उठ गए। अब ये एक लाइन ये भी होगी जो ये मार्कर है, ठीक है। इसके अंदर हम पढ़ते क्या हैं? इसके अंदर हम पढ़ते हैं सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम। जैसे mensuration टू डी में हम क्या पढ़ते थे? एरिया एंड पेरीमीटर, वैसे हम यहाँ पर क्या पढ़ते हैं? Surface area and volume. Surface area and volume and volume, surface area and volume, ठीक है। तो सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम क्या होता है? हिंदी में इसको क्या कहते हैं? पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल और, और आयतन, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, ठीक है। क्या होता है ये? पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, ठीक है। सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन इसके अंदर हम पढ़ेंगे। तो इसके अंदर दो तरीके की चीजें होती हैं। एक तो ऐसे फिगर जो ऊपर से लेकर के नीचे तक एक जैसे हैं, एक्स एक्सिस के अलोंग काट लीजिए उनको, चाहे वाई एक्सिस के अलोंग काट लीजिए, वो सेम बचते हैं। बट कुछ ऐसे फिगर जिनको हम वाई एक्सिस के अलोंग काट रहे हैं तो, तो सेम टुकड़ा बच रहा है, बट अगर एक्स एक्सिस के अलोंग काट रहे हैं तो सेम टुकड़ा नहीं बच रहा। वैसे दो फिगर हम यहाँ पे पढ़ेंगे, जैसे एक तो सिमेट्रिक, सिमेट्रिक में हमारा क्या क्या आ जाएगा, ऊपर से नीचे एक जैसे तक कहीं से भी आप काट लेंगे तो क्या होगा कि शेप या आधार की शेप कभी नहीं बदलेगी, वो सिमेट्रिक में आएंगे। जैसे Cuboid, Cuboid, क्यूब, सिलेंडर, यानी आधार की शेप कभी ना बदले तो वो सब किस में आएंगे? सिमेट्रिक में। या फिर prism, P R I S M, अभी इनकी हिंदी भी बता दूंगा क्या होती है। और दूसरा होगा एसिमेट्रिक, जैसे cone, pyramid, sphere, hemisphere, ETC, ये हमने एक में रख दिया एसिमेट्रिक। आप कह रहे थे कि जी ये बांटने वाली बात समझ नहीं आई, तो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि एक सिलेंडर है, एक सिलेंडर है ये, ये रहा सिलेंडर, ऐसे ही होता है, अभी आपने नहीं देखा होगा बट थोड़े दिनों में देखेंगे। एक सिलेंडर है ये, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इसको दो तरीके से काट के देखा। जैसे मैं इसको बीचों बीच से काटता हूँ वाई एक्सिस के अलावा, तो इधर जो पार्ट बचेगा और जो उधर पार्ट बचेगा वो सेम होगा। अगर मैं इसको एक्स एक्सिस के अलोंग काटता हूँ तो आप देखेंगे जो ऊपर पार्ट बच रहा है वही नीचे बच रहा है, तो ये किसमें आ गया, सिमेट्रिक में आ गया। यानी एक्स एक्सिस के अलोंग काट लो चाहे वाई एक्सिस के अलोंग काट लो, दोनों के ही अलोंग क्या है, सेम पार्ट बच रहा है। बट जब कोन की बात हम करते हैं, कोन की जब हम बात करते हैं तब कोन की बात में क्या होता है, अगर मैं वाई एक्सिस के अलोंग काट रहा हूँ तो सेम टुकड़ा बच रहा है इधर भी और उधर भी, बट जब मैं एक्स एक्सिस के अलोंग काट रहा हूँ तो ऊपर नीचे सेम नहीं बच रहा, तो ये किसमें आ गया, एसिमेट्रिक में आ गया। अच्छा, मैं ये क्यों बता रहा हूँ कि ये एसिमेट्रिक में, ये एसिमेट्रिक में, क्योंकि आप देखते होंगे कि सबके फॉर्मूले अलग-अलग याद करना, या फिर हम क्या करेंगे इन फॉर्मूले को दो ही पार्ट में बांट देंगे। सिमेट्रिक में होगा तो ये फॉर्मूले लगेंगे, एसिमेट्रिक में होगा तो ये फॉर्मूले लगेंगे, यानी दो प्रकार के फॉर्मूले पे हम पूरे मेंसुरेशन थ्री डी को खत्म कर लेंगे। बात आ रही है नहीं आ रही समझ भाई? ठीक है, समझ पा रहे हैं? बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं। तो अब मैं बताने जा रहा हूं, ये फॉर्मूले बताने जा रहा हूं कि फॉर्मूले क्या हैं, आपने लिख ही लिया होगा इतना, ठीक है। इतना लिखने के बाद आप देखेंगे जैसे कि सिमेट्रिक वाले केस में फॉर्मूले क्या होते हैं। Symmetric, S Y M M, symmetric वाले केस में फॉर्मूले क्या होते हैं, वॉल्यूम निकालते हैं हम, volume V O L M E, V O L M E, volume निकालते हैं। वॉल्यूम का मतलब आयतन। आयतन क्या होता है, आयतन होता है area of base, area of base into height, area of base into height. क्या होता है सिमेट्रिक वाले केस में वॉल्यूम क्या होता है, area of base into height, यानी आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई। हिंदी में लिख लेंगे इसी बात को, आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई, आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई। आधार का क्षेत्रफल गुणा ऊंचाई क्या होगा? वॉल्यूम। चाहे फिर आप Cuboid का निकालना हो, चाहे सिलेंडर का निकालना हो, चाहे क्यूब का निकालना हो, चाहे प्रिज्म का, सब में यही फॉर्मूला लगेगा। ठीक है, अब बात आती है लेटरल सरफेस एरिया की। तो पहले ये जानना जरूरी है कि लेटरल सरफेस एरिया होता क्या है। जैसे कि ये पेन है, तो इस पेन को घूम कर मैं जितना देख सकता हूँ, या ये रूम है जिसमें मैं खड़ा हुआ हूँ, तो मैं घूम करके इसकी चारों दीवारों को देख सकता हूँ, तो ये लेटरल सरफेस एरिया है। यानी लेटरल सरफेस एरिया में हमारी जो निगाह है वो सीधे रहेगी और चारों तरफ घूमेगी, ना तो हम ऊपर देखेंगे ना हम नीचे देखेंगे। यानी लेटरल सरफेस एरिया में एक तो ऊपर का क्षेत्रफल नहीं आएगा और एक नीचे का क्षेत्रफल नहीं आएगा, बाकी चारों भागों का आएगा। जैसे इस गिलास की बात करूं मैं, ये गिलास है तो इसका ये पूरा क्षेत्रफल ये लेटरल में आएगा जो इधर इधर दिख रहा है, ना तो ये ऊपर वाला और ना ही इसके तली वाला नीचे वाला क्षेत्रफल नहीं काउंट करेंगे। लेटरल सरफेस एरिया का मतलब ही ये होता है पार्श्व सतह का क्षेत्रफल, जिसमें ना आधार है ना छत है। ठीक है, तो लेटरल सरफेस एरिया क्या होता है, शॉर्टकट में इसको एल एस ए बोलेंगे, L S A, lateral surface area, lateral surface area यानी कि पार्श्व सतह का क्षेत्रफल, पार्श्व सतह का क्षेत्रफल, पार्श्व सतह का क्षेत्रफल, लेटरल सरफेस एरिया क्या होगा, पार्श्व सतह का क्षेत्रफल। ठीक है, तो देखिए क्या होगा, perimeter of base, perimeter of base into height, perimeter of base into height, यानी कि आधार का परिमाप, आधार का परिमाप गुणा ऊंचाई, आधार का परिमाप गुणा ऊंचाई, आधार का परिमाप गुणा ऊंचाई क्या होगा, लेटरल सरफेस एरिया होगा, एल एस ए होगा। ठीक है, क्लियर है बात? बिल्कुल। ये सब में लगेगा, ये लेटरल सरफेस एरिया Cuboid में भी लगेगा, क्यूब में भी लगेगा, सिलेंडर में भी लगेगा, सब में लगेगा। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं, इसके बाद हम बात करते हैं टोटल सरफेस एरिया की, T S A, T S A, total surface area, Total surface area. तो टोटल सरफेस एरिया क्या होता है मैं बता देता हूँ। टोटल सरफेस एरिया का मतलब होता है कि जो हमने एलएसए निकाला उसमें अब आप ऊपर का क्षेत्रफल छत का और रूफ यानी कि छत और जमीन सतह का बेस का एरिया दोनों ऐड कर देंगे तो क्या बन जाएगा, टोटल सरफेस एरिया। तो हम क्या करते हैं, जब टीएसए निकालते हैं तो हम कहते हैं एलएसए तो हमारे पास निकला हुआ है ही, इसके अंदर अब two into area of base और कर दो, two into area of base और कर दो। इन तीन फॉर्मूले से आप सबके फॉर्मूले बना सकते हैं, चाहे आपको Cuboid के बनाने हो, चाहे क्यूब के बनाने हो, चाहे सिलेंडर के बनाने हो, किसी के भी बनाने हो। इसके बाद देखेंगे एसिमेट्रिक के फॉर्मूले बनाऊंगा मैं यहीं पे, क्या चेंजेज होता है इसी में कर दूंगा, अलग से लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टाइम बचेगा हमारा। आप इसकी फोटो खींच लीजिए, फिर मैं इसी में चेंज करूंगा, ठीक है। तो एसिमेट्रिक क्या होता है देखिए, ए और एस। एसिमेट्रिक में क्या होगा, वॉल्यूम में वन बाई थ्री आ जाएगा बस, और कुछ नहीं। वॉल्यूम में क्या होगा, वन बाई थ्री। एसिमेट्रिक किसके लिए है, कौन का निकालना हो, पिरामिड का निकालना हो, तो ये वन बाई थ्री आ जाएगा। जब हम एल एस ए की बात करेंगे तो इसमें हाफ आ जाएगा, हाफ आधा, बट एक और चेंज होगा, वहां पे हाइट ना होकर के स्लेंट हाइट होगी, स्लेंट हाइट, स्लेंट हाइट यानी कि तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई क्या होगी, स्लेंट हाइट होगी, आधार का परिमाप गुणा तिर्यक ऊंचाई, ठीक है। एलएसए क्या होगा, टोटल सरफेस एरिया में यहां दो नहीं आएगा, क्योंकि आपने देखा उन सब में क्या बन रहा है, नोक बन रही है ऊपर, जैसे इसमें नोक बन रही है तो एक एरिया बस बेस का रह गया, ऊपर तो है ही नहीं कुछ, तो सिर्फ एरिया ऑफ बेस ऐड होगा और कुछ नहीं, बस इतना अंतर है। एसिमेट्रिक में एक बटा तीन, यहाँ एक बटा दो के साथ स्लेंट हाइट और यहाँ सिर्फ एरिया ऑफ बेस ऐड होगा। इतना लिखने के बाद तुरंत ही Cuboid हेडिंग लगा लेंगे। इतना लिखने के बाद तुरंत ही Cuboid हेडिंग लगा लेंगे, Cuboid.
ठीक है, हेडिंग लिखेंगे Cuboid. Cuboid, Cuboid का मतलब होता है घनाभ। घनाभ क्या होता है, घनाभ के बारे में क्या क्या चीज़ें और लिखनी है। अब एसी चला सकते हो क्योंकि फिर मुझे लगने लगी है गर्मी, इसका मतलब कि कुछ गड़बड़ हो सकती है, आवाज़ कट सकती है, लंबी क्लास लेनी है, एसी चला दो। घनाभ मतलब Cuboid, और इसको हम और क्या क्या लिखेंगे, कमरा, यानी कि जो रूम होता है वो भी एक Cuboid होता है, कमरा। और दूसरी चीज रेक्टेंगुलर पैरेललोपाइप्ड भी इसका नाम आपको मिलेगा, रेक्टेंगुलर पैरेललोपाइप्ड। उसका जो फैन है वो नीचे की तरफ ही कर लो, वो बेहतर रहेगा। रेक्टेंगुलर पैरेललोपाइप्ड, ठीक है। Cuboid, घनाभ, कमरा या रेक्टेंगुलर पैरेललोपाइप्ड, ये सब एक ही बातें हैं, ये सब एक ही बातें हैं, ठीक है। ये सब क्या है, एक ही बातें हैं। अब समझेंगे ध्यान से इस बात को कि एक रेक्टेंगल है, मैं आपको चित्र बना हुआ दिखा दूंगा अभी। एक रेक्टेंगल है ये रहा, और इसके ऊपर मैंने बहुत सारी रेक्टेंगल और बना दिए, तो ये क्या बन जाता है, ये Cuboid बन जाता है। क्या बन जाता है जी, Cuboid. ये रहा, ये Cuboid बन जाएगा, ये Cuboid है। अब इस Cuboid के अंदर ये इसका बेस है जो ए बी सी डी मैं नाम दे रहा हूं, ए बी सी डी इसका बेस है, ए बी सी डी इसका बेस है। अगर ए बी सी डी इसका बेस है तो ए बी का मतलब एल, एल ये लंबाई हो जाएगी, ये बी चौड़ाई हो जाएगी, और ऊंचाई क्या होगी, ये ऊंचाई है, this is height, ये ऊंचाई है एच। ये हमने एक Cuboid बना दिया, ठीक है, बन गया जी Cuboid. अब मैं आपसे क्या क्या पूछ रहा हूँ इस Cuboid के अंदर। मैंने कहा कि भैया आप वॉल्यूम बता सकते हो Cuboid का, तो आपने कहा हाँ जी वॉल्यूम निकालना तो आसान है, आयतन। आपने कहा था एरिया ऑफ बेस, रेक्टेंगल का एरिया कैसे निकलता है, एल इंटू बी, तो हमने एल इंटू बी कर दिया बेस। फिर आपको पता है हाइट इंटू एच, तो फॉर्मूला क्या आ गया वॉल्यूम का, एल बी एच। यही तो अभी बताया था सिमेट्रिक फिगर में क्या कहा था, area of base into height बोला था, बोला था या नहीं बोला था, ठीक है।
इसके बाद मैंने क्या करा, वॉल्यूम निकाल दिया, फिर मैंने कहा L S A lateral surface area. तो बच्चा बोला कि अगर कमरा है तो कमरे के केस में हम लेटरल सरफेस एरिया को क्या बोलेंगे? तो आपने कहा कमरे के केस में हम लेटरल सरफेस एरिया को बोलेंगे चारों दीवारों का क्षेत्रफल। लेटरल सरफेस एरिया को क्या बोलेंगे? चारों दीवारों का क्षेत्रफल, चारों दीवारों का क्षेत्रफल। तो ये हमने कैसे सीखा था? आपने कहा था जी पेरीमीटर ऑफ बेस। कोई बच्चा बता सकता है कि रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है? तो बड़े आसानी से twice of L plus B होता है और इनटू ऊंचाई एच होती है। ये क्या आ गया, एल एस ए आ गया। अगर यही कमरा वर्ड यूज होगा तो हम इसी को कह देंगे कि चारों दीवारों का क्षेत्रफल है। एल एस ए हमने निकाल लिया। एल एस ए निकालने के बाद क्या होगा? एल एस ए निकालने के बाद मान लेते हैं हमें चाहिए T S A total surface area. तो आपको पता है कि ये कैसे निकलता है। जो एल एस ए हमने निकाला है twice of L plus B into H, उसके अंदर two into area of base और मल्टी ऐड कर दीजिए, two into area of base और ऐड कर दीजिए। जब ये ऐड कर दूंगा और टू कॉमन लूंगा तो आपको पता है अंदर कितना बचेगा, L B plus B H plus H L. ये टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला आ गया। सारे फॉर्मूले कैसे बन रहे हैं अगर आपको ये पता होगा तो आप आसानी से उन्हें याद रख पाएंगे, वरना जल्दी जल्दी भूलते रहेंगे। समझ रहे हैं बात को या नहीं? Volume L B H L S A जो कि कमरे के केस में चारों दीवारों का क्षेत्रफल है, twice of L plus B into H, T S A twice of L plus B into H plus twice of L B जो बन जाता है twice of L B plus B H plus H L. ठीक है, इज इट क्लियर? सबको क्लियर है बात? अच्छा, अब एक और चीज़ क्या है कि अगर मैं आपसे एडजेसेंट सरफेस की बात करूं तो वो ना मैं आपको चित्र में दिखा पाऊंगा। आप ये चित्र देखो, मैंने एक चित्र बनाया हुआ है Cuboid का, यहाँ पे मैं ज़्यादा बेहतर तरीके से आपको ये चीज़ सिखा पाऊंगा। ठीक है, मैं क्या सिखाने की बात कर रहा हूँ, आपने वॉल्यूम देख लिया, ये देख लिया। अच्छा, जैसे एडजेसेंट सरफेस की अगर मैं बात करूं आपसे कि कौन सी सरफेस एडजेसेंट है, तो आप कहेंगे जिनका कॉमन वर्टेक्स है। कॉमन वर्टेक्स, मैं अगले पेज पे ही बात लिखने जा रहा हूं। मैं अगर पूछूं कि एडजेसेंट सरफेस क्या होती हैं, एडजेसेंट सरफेस, ये वर्ड यूज होगा आपसे बहुत ज़्यादा, एडजेसेंट सरफेसेस, मैं सब कुछ पहले ही बता के चल रहा हूं इसीलिए एडजेसेंट सरफेसेस। तो इसके आगे आप लिखोगे मीटिंग, मीटिंग या meet at common vertex, Common vertex, common की स्पेलिंग गलत है, मैनेज कर लेंगे, ठीक है। हमने क्या कहा कि एडजेसेंट सरफेसेस वो सरफेसेस होती हैं जो कॉमन वर्टेक्स पे मिलती हैं। जैसे इस चित्र में मैं आपसे पूछूं कि एडजेसेंट सरफेसेस कौन सी हैं, तो बच्चा जवाब ये देगा नीले कलम से कि जी इससे एक तो ये मिल रही है, ये सरफेस बन रही है एक तो एडजेसेंट में, ठीक है। एक सरफेस कौन सी बन रही है, ये, ये, ये बन रही है, ये बोलेगा बच्चा। एक सरफेस कौन सी बन रही है, ये, ये, ये बोलेगा। तो मैं ये कह रहा हूं कि इन सरफेस के एरिया क्या होंगे, तो आप कहेंगे जी इसका ये तो एल है और ये बी, इसका एरिया हो गया इस वाली सरफेस का एल बी। फिर मैं कहूँगा यार इसका क्या होगा, तो आप कहेंगे ये तो एल ही है लेकिन ये एच है, तो इसका एरिया हो गया एल एच। फिर मैं कहूँगा यार ये तो एच है और आपने कहा ये बी है, इसका एरिया कितना हो गया बी एच। समझ आई बात नहीं आई कि इस सरफेस में एच है एल है तो एल एच एरिया हो गया, इस सरफेस में एच है बी है तो बी एच एरिया हो गया। सारे रेक्टेंगल हैं, दिख नहीं रहे, टेढ़ा इसलिए दिख रहा है क्योंकि थ्री डी फिगर है। ये एल इंटू बी हो गया। तो मैं एक चीज लिखना चाहता हूं यहाँ पे कि जो एडजेसेंट सरफेसेस होती हैं इनके एरिया क्या होंगे, इनके एरियाज क्या होंगे। तो आप कहेंगे इनके एरिया होंगे जी L B comma B H comma H L, यही होगा। अगर हम इनको एक्स वाई जेड नाम दे दें, मैं कहूं कि ये सरफेस के जो एरिया है वो एक्स बराबर एल बी मान लिया, एक बार वाई बराबर बी एच मान लिया, एक बार जेड बराबर एच एल मान लिया, तो आप इन सबको अगर गुणा कर दें तो ये आ जाएगा L square B square H square बराबर एक्स वाई जेड, यानी वॉल्यूम एल बी एच कितना आ जाएगा under root X Y Z. यहाँ से मैंने क्या सिखाया आपको, मैंने ये सिखाया कि एक Cuboid की अगर एडजेसेंट सरफेस का एरिया एक्स वाई जेड दिया हुआ है तो उसका वॉल्यूम होगा under root of X Y Z. ये बात आपसे पूछी जा सकती है। किसी भी Cuboid की एडजेसेंट सरफेसेस का एरिया अगर एक्स वाई जेड दिया हुआ है तो वॉल्यूम क्या होगा, एल बी एच बराबर under root X Y Z. Adjacent surface होती कौन सी है, meeting at common vertex, meeting at common vertex, जो वर्टेक्स एक कॉमन पॉइंट पे मिलती हैं, जो वर्टेक्स एक कॉमन पॉइंट पे मिलती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, एडजेसेंट सरफेसेस। देखिए मेहनत करनी पड़ेगी, समझना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बिना प्रैक्टिस के कुछ नहीं। आप सिर्फ सीखते हैं और उसको कॉपी में जाके घर जाके भूल जाते हैं, वैसे काम नहीं चलेगा।
मैं बार बार कहता हूँ कि जब तक सवाल करेंगे नहीं तब तक बात बनेगी नहीं। आप चाहे कितनी भी तैयारी कर लें, जब तक आपकी तैयारी अधूरी है कि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे। और प्रैक्टिस के लिए सबसे अच्छा तरीका होता है टेस्ट सीरीज, कि आप टेस्ट सीरीज दें। और मैं बार बार बताता हूँ कि जैसे हॉटस्टार पे आप एक बार सब्सक्रिप्शन लेके सारी मूवियाँ देख सकते हैं, ऐसी टेक्स्ट बुक का पास लेने के बाद आप सारे एग्जाम के टेस्ट दे सकते हैं। चाहे आप SSC CGL की तैयारी कर रहे हैं, चाहे CHSL की कर रहे हैं, चाहे रेलवे, ग्रुप डी, बैंक, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, CDS की तैयारी कर रहे हैं, सारे मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं। तो मैक्सिमम से मैक्सिमम मॉक टेस्ट देने की कोशिश करिए, प्रैक्टिस करिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अभिनय टेन कोड यूज करिए, फीस भी कम हो जाएगी। बिना प्रैक्टिस के बट होने वाला कुछ नहीं है। जितनी मैक्सिमम प्रैक्टिस, गणित उतना ही परफेक्ट बनेगा। अगर आज मैं छः महीने के लिए छोड़ दूं तो शायद छः महीने बाद मुझे भी ज्योमेट्री के सवाल करने में दिक्कत आने लगे, बट लगातार प्रैक्टिस में है, बार बार पढ़ा रहा हूँ, एक एक सब टॉपिक को तीन तीन चार चार बैचेज में पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे रटी हुई है ये बात है। अच्छा, अब अगली एक और बात मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कि अगर मैं इनके डायगोनल की बात करूँ, जैसे मैं आपसे ये वाला डायगोनल पूछूँ, ये वाला, तो आप क्या बताएंगे? सिर्फ इस डायगोनल की बात करूं तो आप कहेंगे ये तो कोई दिक्कत नहीं है, under root L square plus B square हो जाएगा। ऐसे मैं इसका डायगोनल पूछ लूँ आपसे इसका, तो आप कहेंगे under root L square plus H square हो जाएगा। ऐसे इसका भी डायगोनल पूछ सकता हूँ ये, तो आप कहेंगे ये हो जाएगा under root B square plus H square. तो एक बात साइड में और लिखनी होगी आपको अगले पेज पे कि इनके डायगोनल भी अलग अलग होते हैं, एडजेसेंट सरफेसेस के डायगोनल्स। ये तो मैंने एरिया लिखे, इनके डायगोनल्स भी होते हैं एडजेसेंट सरफेसेस के, और वो नॉर्मली क्या होते हैं, under root L square plus B square. अभी सवाल से ये सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, बिना सवाल के कुछ भी समझ पाना मुश्किल है, बट सवाल से सब बातें क्लियर हो जाएंगी। Under root H square plus L square, यही उत्तर है, यही उत्तर है। एरियाज और diagonals, L B B H H L, ठीक है, ये वाली बात लिख ली आपने। अब रेक्टेंगल के अंदर आपको क्या क्या समझ आ गया Cuboid के अंदर कि भाई इसका वॉल्यूम एल बी एच होता है, एल एस ए ये निकाल दिया हमने, टी एस ए निकाल दिया। अच्छा, कंप्लीट डायगोनल क्या होता है आपको मालूम है कि कंप्लीट डायगोनल क्या होगा? आप चाहो तो मैं प्रूफ बता देता हूँ, वरना ज़रूरत नहीं है कि इस कोने से लेकर के इस कोने से लेकर के और यहाँ तक का डायगोनल क्या होगा, इस कोने से लेकर के यहाँ तक का डायगोनल, ये निकाल पाना बड़ा मुश्किल काम है, बट कोई खास मुश्किल नहीं है। देखिए होता क्या है, मैं आपको बताता हूँ ये वाली चीज़ भी निकाल के। जैसे कि ये आपका इसका बेस था रेक्टेंगल, ठीक है। ये आपकी एल थी, ये बी थी, ये आप निकाल चुके थे under root L square plus B square निकाल चुके थे। अब जब आप एक और सरफेस ऊपर बनाते हैं, ए जब आप ऐसे ये ऊपर बनाते हैं, ये ऐसे, ठीक है, तो मैं ये कह रहा था ये जो दूरी होती है ये दूरी एच होगी इस ऊंचाई तक, और हमें बेसिकली कौन सी चाहिए, तो आप कहेंगे हमें ये डायगोनल चाहिए जी यहाँ से यहाँ तक। तो देखिए अब आपको ये दिखेगा नहीं कि ये 90 डिग्री का एंगल बनेगा क्योंकि ये थ्री डी फिगर है तो मैं दिखा नहीं पा रहा, यानी कि ये इस तरीके से बनेगा। ये तो बेस बन जाएगा इसका, कितना है under root L square plus B square. समझने वाले समझेंगे, बाकी को मतलब नहीं होता, वो रटते हैं हर चीज़ को। अब एक ये चीज़ है, ये हमसे पूछ रहा है डायगोनल, तो अगर मैं वापस इसमें पाइथागोरस लगा दूं तो ये क्या होगा, इसका square L square plus B square, H का स्क्वायर एच स्क्वायर, ये डायगोनल होता है Cuboid का। तो ये डायगोनल आपको याद करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा कि ये Cuboid का डायगोनल है। मैं इसको अलग से लिख देता हूँ, Cuboid का डायगोनल। अगर आपको प्रूफ समझ आया तो भी अच्छी बात है, नहीं आया तो भी। Cuboid का डायगोनल, Cuboid का डायगोनल बराबर होता है, बराबर होता है under root L square plus B square plus H square. अच्छा, अगर मैं रूम की बात करूं तो रूम के अंदर इसको हम क्या बोलते हैं कि एक कमरे में रखी जाने वाली अधिकतम लंबाई की छड़। आपने देखा होगा ऐसा सवाल पेपर में पूछा जाता है कि एक कमरे में कितनी अधिकतम लंबाई की छड़ को रखा जा सकता है। जैसे चोरों को मारने के लिए लोग अपने घर में मोटी सी लंबी सी छड़ रखते हैं। कई बार वो दुकान पे ये बोल के ले आते हैं कि हमें सबसे लंबी छड़ दे दो कमरे में रखी जाने वाली। अब वो दे देता है, एक बार तो वो आके फंस जाती है, लेकिन फिर वो निकलती नहीं है। जब आप इतनी लंबी छड़ ले आओगे कमरे में घूम ही नहीं पाएगी, आप मारोगे कैसे? तो फिर आपको बंदों को उसी छड़ पे पटक पटक के फेंकना होता है, क्योंकि आप छड़ का इस्तेमाल कर नहीं सकते। तो आप चोर को लाओगे रोड पे फेंक के मारोगे, फिर चोर को लाओगे रोड पे फेंक के मारोगे, जब तक कि रॉड टूट नहीं जाएगी। टूट जाएगी फिर उससे चोरों को मारेंगे, ठीक है। तो आपको लिखना है, इसमें लिखना है कि length of maximum length of a rod, maximum length of a rod, of a rod that that can be placed, that can be placed in a room, that can be placed in a room. Maximum length of a rod that can be placed in a room, मतलब कि एक कमरे में रखी जाने वाली अधिकतम लंबाई की छड़ भी क्या फॉर्मूला होगा, under root L square plus B square plus H square. अब सवाल करना शुरू करते हैं, छोटे छोटे सवालों से शुरू करते हैं।
और बड़े बड़े सवालों की तरफ बढ़ेंगे। तो सबसे पहला सवाल आपकी कॉपी के ऊपर ये रहा। ये सारी बातें मैंने बता दी आपको, टी एस ए और ये सब निकालना। यहाँ से शुरू करते हैं। एक छोटा सा सवाल है आपके सामने, ये देखिए। The edges of a rectangular box are in the ratio two ratio three ratio five and its surface area is 248 centimeter square. Find the volume of the box. एक आयताकार बॉक्स के किनारे दो अनुपात तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है और इसकी सतह का क्षेत्रफल 248 है, तो बॉक्स का आयतन बताइए क्या होगा? बता सकते हैं बॉक्स का आयतन क्या होगा? कोई भी सवाल का उत्तर बताएगा। अभी तो पढ़ाया यार, आप देखो, आप ऐसा करो इसकी लंबाई चौड़ाई को मान लो टू के कॉमा थ्री के कॉमा फाइव के, ये आपने मान लिया, ठीक है। देखिए ये बात तो तय हो गया कि जो भी उत्तर होगा वो 30 के मल्टीपल में होगा, पाँच या पंद्रह दूनी तीस, यानी कि ये उत्तर नहीं होगा। ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। अब हमें पता नहीं है कि क्या होगा या नहीं, लेकिन हमें ये भी पता है कि उस 30 के बाद कोई भी, जैसे इसका मैं अगर वॉल्यूम की बात करूं तो आप देख रहे हैं कि वॉल्यूम कितना आ रहा है, 30 के की क्यूब आ रहा है, क्यूब। क्या 30 के बाद यहाँ क्यूब बच रही है? नहीं। यहाँ बच रही है 6, नहीं। यहाँ बच रही है 8, भी उत्तर होगा। मैं चाहूँ तो डायरेक्ट भी उत्तर लगा सकता हूँ। कैसे? मैंने कहा कि हमने लंबाई चौड़ाई ऊंचाई को क्या मान लिया, 2 3 5, तो 2 3 5, तो वॉल्यूम क्या होगा, 30 के की क्यूब, पाँच छः पंद्रह दूनी तीस, तीस के की क्यूब हो गया। अब 30 है और के की क्यूब है, तो के की क्यूब कहाँ पर बच रही है, 30 हटाने के बाद यहाँ 4 बच रहा है, वो स्क्वायर है 2 का, यहाँ 6 बच रहा है जो ना स्क्वायर है ना क्यूब है, यहाँ 8 बच रहा है जो 2 की क्यूब है। लेकिन अगर हम प्रॉपर सवाल करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए 30 के की क्यूब है तो कैसे निकलेगा, तो मैंने कहा कि भाई इसका एल एस ए है, टी एस ए दिया हुआ है, T S A total surface area. देखिए जब ये बात ना पता हो कि टी एस ए या एल एस ए, ये क्लियर ना कर रखा हो सवाल में कि क्या है टी एस ए या एल एस ए, तो आपको क्या करना है, हमेशा टी एस ए मानना है। सरफेस एरिया मतलब टोटल सरफेस एरिया, जब तक ये स्पेसिफाई ना करे कि ये लिटरल है या टोटल है, ठीक है। तो वॉल्यूम कितना होगा, टी एस ए कितना होगा, टी एस ए बराबर होगा twice of L B plus B H plus H L, यही होगा। ये दिया कितना है सवाल में, 248 दिया है, 248 बराबर 2। एल बी कितना होगा, एल बी दो तिया सिक्स के स्क्वायर plus B H कितना होगा, पाँच दिया पंद्रह के स्क्वायर प्लस एच एल कितना होगा, एच एल पाँच दूनी दस के स्क्वायर। बात खत्म। दो से ये कितनी बार कट गया, एक सौ चौबीस बराबर पंद्रह और छः इक्कीस और दस इकतीस के स्क्वायर, इकतीस से चार बार कट गया। के स्क्वायर अगर चार है तो के कितना आ गया, दो आ गया। के दो यहाँ रख देते हैं, देख लो सेम आंसर आ रहा है, कुछ अलग आया क्या उत्तर? नहीं, सेम आया, तीस इंटू टू की क्यूब। तो कई बार ऐसे सवाल ऑप्शन से भी हो जाते हैं, जैसे हमने किया स्टार्टिंग में, हमने क्या कहा कि वॉल्यूम है तो पाँच या पंद्रह दूनी तीस का मल्टीपल और इंटू किसी संख्या की क्यूब होगी, और वो एक ही ऑप्शन में बच रही थी क्यूब। बोलो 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 भाई, अरे नहीं, ठीक है आगे बढ़ते हैं। <coughs> कर दो बंद और क्या, फिर थोड़ी देर में फिर कूल कर देंगे। ये सवाल देखिए भाई, अब आने लग गए आपके पसंदीदा सवाल। करिए कोशिश, पढ़ेंगे मेहनत करेंगे तो कुछ फल मिलेगा, नहीं तो ऐसे ही घूमते झूमते रह जाएंगे, कुछ पता नहीं है। ये कह रहा है if the area of three adjacent faces of a rectangular box which meet in corner. देखिए फिर से मैंने क्या, आपकी बार इसने यही बता दिया कि उन सरफेसेस का एरिया हमने दिया हुआ है जो एक कॉर्नर में मिलती हैं, यानी कि एडजेसेंट सरफेस का एरिया दिया हुआ है। तो find the volume of the box, box का वॉल्यूम आपसे पूछ रहा है कि क्या होगा, बॉक्स का वॉल्यूम आपसे पूछ रहा है कि क्या होगा। देखिए अठारह, मैंने वही बताया था आपको कि अगर x दिया हुआ है अठारह, y दिया हुआ है छब्बीस और z दिया हुआ है बावन, ठीक है, तो वॉल्यूम कितना होगा, वॉल्यूम कितना होगा, under root X Y Z अठारह गुणा छब्बीस गुणा बावन, यही मैंने बताया था। आप देखेंगे कि छब्बीस यहाँ और यहाँ भी है तो एक छब्बीस बाहर आ गया, यहाँ पे दो बचा और यहाँ अठारह दूनी छत्तीस तो छः बाहर आ गया, छब्बीस छिक्के कितना होगा, एक सौ छप्पन। ये उत्तर आ गया। अच्छा सवाल था। अब जैसे ये चीज़ें हमें पहले से पता होती हैं कि भाई जहाँ पे एक कॉर्नर पे तीनों सरफेस मिल रही हैं उनका एरिया हमें दिया हुआ है, तो वॉल्यूम निकालने के लिए हम under root X Y Z कर देते हैं। जब ये बातें हमें पहले से पता होती हैं तो हम सवाल जल्दी कर पाते हैं, समझ रहे हैं आप बात को, जल्दी आंसर कर पाते हैं, जल्दी सवाल कर पाते हैं, वरना घूमते रह जाते हैं। आगे बढ़ते हैं।
इसकी पीडीएफ आपको तुरंत मिल जाएगी टेलीग्राम में, जैसे ही ये खत्म होगा टॉपिक वैसे ही। Six cubes each of edge 4 centimeter are joined end to end. What is the total surface area of the resulting cuboid? छह घन जिसके प्रत्येक किनारे चार सेंटीमीटर अंत से अंत तक जोड़े जाते हैं, परिणामी घन का कुल क्षेत्रफल क्या है ये आपको बताना है। सिक्स क्यूब्स, अच्छा क्यूब्स तो अभी हमने पढ़ा नहीं, एक सेकेंड, ये कहाँ से आ गया सवाल, ये सवाल देखेंगे उससे पहले। ये बहुत ज़रूरी सवाल है और बहुत महत्वपूर्ण और बहुत मुश्किल भी है, दोनों ही चीज़ें। थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है, ये करने की कोशिश आप करेंगे। क्या होगी, ये कह रहा है the diagonals of three faces of a cuboid. मैंने आपको बताया तीनों फेसेस के डायगोनल्स निकालना सिखाया मैंने आपको बताया। एक under root L square plus B square होता है, दूसरा under root B square plus H square होता है, तीसरा under root H square plus L square होता है, ये मैंने बताया। यूनिट्स हैं, then find the total surface area of the cuboid. तो आपसे टोटल सरफेस एरिया Cuboid का पूछा है कि क्या होगा, बता सकते हैं? थोड़ा सा मुश्किल सवाल है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है, क्या करेंगे बताइए। देखो अब मैं ये कह सकता हूँ कि भाई मुझे सवाल में ये दिया हुआ है कि अंडर रूट, ये कह सकता हूँ under root L square plus B square बराबर दो अंडर रूट इकतालीस, ये दिया हुआ है मुझे, ठीक है। एक मुझे क्या दिया हुआ है, under root B square plus H square. थोड़ा सा कैलकुलेटिव जरूर है ये सवाल, बट महत्वपूर्ण है, जरूरी है जानना। टू अंडर रूट सिक्सटी वन, और एक और चीज हमें क्या दे रखी है, under root H square plus L square बराबर four root thirty, four root thirty, ठीक है, यही है। अब अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूं तो स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर किसके बराबर है, दो दूनी चार, चार एकम चार, चार चौक सोलह, ये एक सौ चौंसठ आ गया, स्क्वायर कर दिया मैंने। उसके बाद मैंने B square plus H square किया तो ये कितना आ गया, दो दूनी चार, चार एकम चार, चार छः चौबीस, दो सौ चौंसठ आ गया। क्योंकि जो हमसे पूछा है संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, उसके लिए हमें एल बी एच निकालना पड़ेगा और कोई चारा नहीं है बिना एल बी एच के करने का। फिर हमने वापस स्क्वायर कर दिया, L square plus H square बराबर चार चौक सोलह गुणा तेरह, ये कितना आ जाएगा, तेरह छः अठहत्तर का आठ हासिल सात, तेरह एकम तेरह और सात दो सौ आठ, सही है।
अब इन सबको जोड़ देते हैं, इन सबको जोड़ देते हैं। आपने अगर इन सबको जोड़ा क्या बन जाएगा, twice of L square. Calculation ये मैं बता रहा हूँ, अगर आपको नहीं पता, इसमें थोड़ा एल्जेब्रा भी लग रहा है कि यहाँ के बाद हम एल बी एच कैसे निकालें। तो पहले स्क्वायर किया फिर सबको जोड़ दिया। तो मैंने देखा कि दो सौ चौंसठ और ये तीन सौ चौंसठ चौंसठ एक सौ अट्ठाईस, चार सौ अट्ठाईस तो ये हो गया, दो सौ छः सौ अट्ठाईस, छः सौ अट्ठाईस में आठ जोड़ेंगे छः सौ छत्तीस, दो से भाग लगाया तो ये कितना बच रहा है, दो तिया छः, तीन सौ अठारह, यानी L square plus B square plus H square तीन सौ अठारह आ गया। बहुत ध्यान से देखना कि हमने क्या निकाल दिया, हमने निकाल दिया L square plus B square plus H square बराबर तीन सौ अठारह, ये हमने निकाल दिया, तीन सौ अठारह निकाल दिया हमने, ठीक है। अब आप कहेंगे दोस्त यहाँ पे एक छोटी सी बात आप कहेंगे कि L square plus B square एक सौ चौंसठ है, ये कितना है वन सिक्सटी फोर, एक सौ चौंसठ है, है या नहीं? तो एच स्क्वायर कितना बच गया यहाँ से, अगर मैं घटा दूं तो एच स्क्वायर यहाँ से कितना आ रहा है, कुछ गड़बड़ तो नहीं आ रही। एच स्क्वायर आठ में से चार गए चार, इकतीस में से सोलह गए तो पंद्रह, तो पॉइंटों में क्यों आ रहा है यार, घनाभ का संपूर्ण क्षेत्रफल पूछ रहा है, हमने कहीं मिस्टेक तो नहीं की। L square plus B square two under root forty one था, टू अंडर रूट सिक्सटी वन, चार रूट तेरह, स्क्वायर कर दिया तो दो दूनी चार, चार एकम चार चौक सोलह, चार एकम चार छः चौबीस, यहाँ पे हमने ये मिस्टेक कर दी, शिट, टू फोर्टी फोर आएगा यहाँ पे, और हमने टू सिक्सटी फोर लिख दिया था, यानी कि हमने बीस ज़्यादा लिख दिया था, बीस हमने ज़्यादा लिख दिया तो बीस कम करना पड़ेगा, बीस कम करने का मतलब यहाँ कितना आएगा, छः सौ सोलह आएगा, सही है। देखना एक बार ज़रा, चार और चार आठ और आठ सोलह का छः हासिल एक, छः और चार दस और एक एक हासिल एक, दो और एक तीन और दो पाँच और एक छः, छः सौ सोलह, दो से काटूंगा तो कितना बचेगा, दो तिया छः, तीन सौ आठ आएगा, तीन सौ आठ। मुझे तो दिख गया था कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ है, तीन सौ आठ। अब आपने देखा एच स्क्वायर कितना निकल के आ गया, वन फोर्टी फोर, तो एच कितनी आ गई, बारह, एच बारह निकाल पाए। अगर मैं यहाँ से बी स्क्वायर की बात करूँ तो बी स्क्वायर क्या होगा, तीन सौ आठ minus L square, H square कितना आया था हमारा, दो सौ आठ, यानी कि ये सौ आ गया। सौ आने का मतलब बी कितना आ गया, दस, बी दस आ गया। स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर कितना आया था, एक सौ चौंसठ, तो एच स्क्वायर कितना आएगा, तीन सौ आठ, नहीं ये तो हो गया एक सौ चौंसठ वाला, तो B square plus H square दो सौ चौवालीस। एल स्क्वायर निकालने के लिए क्या करेंगे, तीन सौ आठ में से दो सौ चौवालीस माइनस कर देंगे, छप्पन और आठ कितना आ गया, चौंसठ, तो एल कितनी आ गई, आठ। सोचिए ये इतना मुश्किल सवाल होता है, जब भी पेपर में आएगा ये मुश्किल ही रहेगा, इसको सॉल्व करना, या तो ट्रिपलेट बन जाए, देखिए या तो ट्रिपलेट बन जाए, ट्रिपलेट, ठीक है। बात आई समझ या नहीं आई जो मैंने बताई? मैंने क्या कहा कि ये सवाल जब भी आएगा तो हमारे पास यही प्रोसेस है। या तो देखिए हमें यहीं पे देख के पता लग जाता कि ट्रिपलेट बन रहा है, जैसे यहाँ सत्रह होता तो मैं आइडिया लगा लेता कि यहाँ आठ पंद्रह है। कुछ सवाल ऐसे भी आते हैं, हो सकता है एसएससी में जब भी सवाल आए तो वो ऐसे ही हो जाए कि यहाँ तेरह है, आपने आइडिया लगा लिया पाँच और बारह का, तो ट्रिपलेट पे भी डिपेंड आ सकता है, और ना आए तो हमें ऐसे ही निकालना पड़ेगा एच बारह और ये। अब मैं इधर का थोड़ा सा पार्ट मिटा रहा हूँ, आपने नोट कर लिया होगा। एल बी एच, अब अगर वॉल्यूम पूछा होता फिर भी सरल है, बट टोटल surface area पूछा है, total surface area twice of B plus B H plus H L, कितना आ गया, twice of L B plus B H plus H L. तो अब आप बताओ एल बी कितना होगा, आठ इंटू दस अस्सी, दो के बाद कितना होगा अस्सी, प्लस बी एच कितना होगा, बी एच एक सौ बीस, एच एल कितना होगा बारह अट्ठे छियानवे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा टोटल, दो गुणा दो सौ छियानवे यानी छः सौ में आठ की कमी, पाँच सौ बानवे इज द करेक्ट आंसर. तो कुछ एक ये सवाल हैं जो बहुत लेंथी, कोई और आ रहा इनका सवाल पूछ इस तरीके से पूछ ले कि भाई पाइथागोरस हम लगा पाएँ, ट्रिपलेट हम लगा पाएँ, नहीं लगा सकते तो यही तरीके से जाना पड़ेगा। बट मैं आपको समझाते हुए गया हूँ तो थोड़ा टाइम लगा है। आप तो क्या करोगे, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर करके जोड़ दोगे, जोड़ के दो से भाग करके एक बार इसको घटाओगे तो एक आ जाएगा एच, इसको घटाओगे तो बी आ जाएगा, उसको घटाओगे तो एल आ जाएगा। चलिए ये सवाल देखिए, हर एक सवाल जो Cuboid से जुड़ा हुआ है हम क्लास के अंदर कर लेंगे। आप ये सवाल देखिए, सवाल सवाल कह रहा है कि find the length of longest pole can be placed in a room 25 metre long, 15 metre broad, 10 metre high. 25 metre लंबे, 15 मीटर चौड़े, 10 मीटर ऊंचे कमरे में रखे जाने वाले पोल की अधिकतम लंबाई होगी। वही वाली बात अभी बताया था आपको कि पोल की मैक्सिमम लेंथ निकलेगी, तो आपका जी हाँ आपने पढ़ा था कि डायगोनल हो, डायगोनल क्या होगा, under root L square plus B square plus H. तो क्या होगा ये अंडर रूट अंदर पच्चीस का स्क्वायर प्लस का स्क्वायर प्लस का स्क्वायर, पच्चीस स्क्वायर पंद्रह का स्क्वायर दस का स्क्वायर। तो अगर पाँच स्क्वायर बाहर ले लें तो अंदर पचास पच्चीस प्लस या दो चार ना आगे और रही तो में आ रहा है रूट एट, ये आंसर थर्टी, ये इस का आंसर फाइव थर्टी। ना चौड़ी है दस तो हाइट बहुत और लल्लू का आप ये क्या हो क्लास जी हाँ तो कहते हैं हद।
हेलो। प्रॉब्लम सही।
रहे।